गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था, Computer Awareness के लिए क्या सोर्सेस होनी चाहिए, जो प्रीवियस मेरे जो सिलेक्टेड Candidates हैं जिन्होंने इस साल आरआरबी में एज अ पीओ या एज अ क्लर्क ज्वाइन किया है, उनसे पूछ के मैं आप लोगों को शाम तक ये सोर्स बता दूँगा उन्होंने किन किन जगहों से क्या क्या कितना कितना पढ़ा। तो मैंने सात आठ कैंडिडेट से बात की और कुछ कॉमन सोर्सेज मुझे देखने को मिले हैं, तो वो कॉमन सोर्सेज ही बताऊँगा, सभी के सारे सोर्सेज बताने से फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो कुछ दो से तीन कॉमन सोर्सेज देखने को मिले हैं, वो दो से तीन कॉमन सोर्सेज मैं आपको फटाफट फटाफट बता देता हूँ। अब स्ट्रैटेजी मेरे पास नहीं है, मैं कंप्यूटर पढ़ाता नहीं हूँ, ना मैंने कभी कंप्यूटर पढ़ा है। जो बच्चों ने, जो सिलेक्टेड Candidates ने जो मुझे सजेशन दिया वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला जो मेरा सजेशन रहेगा, जो काफ़ी लोगों में कॉमन देखने को मिला, वो ऑलिव बोर्ड का सजेशन था। ऑलिव बोर्ड के ये free e books हैं, इसमें किसी तरह के कोई पैसे आपको देने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल free of cost e books है। और इनको आप एक्सेस करना चाहते हो तो नीचे मैंने लिंक दिया है, वैसे नीचे आप लोगों को दिया हुआ लिंक मिल जाएगा, जिसमें ये जो टॉप 200 computer awareness एमसीक्यू क्वेश्चंस की जो बुक है, ये ई बुक बहुत बच्चों ने लगाई थी। ये आखिरी टाइम में काफ़ी बच्चों ने कहा था कि सर आखिरी टाइम में ये 200 Computer Awareness एमसीक्यूज काफ़ी लोग लगा कर गए थे। मतलब सात आठ बच्चों से पूछा तो उसमें से चार पांच बच्चों ने इसका जिक्र किया था। अब इसके साथ साथ मुझे एक बुक और मिली, कंप्यूटर नॉलेज वाली, जो कंप्लीट पीडीएफ की थी, तो ये भी आप चेकआउट कर सकते हो। ये दोनों सजेशन रहेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, कहीं और ढूँढने की जरूरत नहीं है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको स्पेसिफिक लिंक मिल जाएगा इसका ऑलिव बोर्ड वाले का, तो वहां से क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये दो सजेशन थे, एक तो जिसमें ये 200 Computer Awareness एमसीक्यूज का हैवी सजेशन। एक जो सजेशन जो बहुत ज्यादा मुझे देखने को मिला वो लूसेंट का था। लूसेंट की Computer Awareness की कोई बुक आती है, इसका काफी हैवी सजेशन। लूसेंट की Computer Awareness की बुक कोई आती है, उसका भी हैवी सजेशन देखने को मिला था। तो ये आप बुक ऑनलाइन या ऑफलाइन अगर खरीद पाएँ तो बेस्ट रहेगा। लूसेंट Computer Awareness की ज़्यादातर बच्चों ने दो ही सोर्स बताए थे, या तो ये लूसेंट की बुक थी, साथ में एमसीक्यूज थे। इसके अलावा कुछ बच्चों ने कुछ फैकल्टीज़ के भी नाम लिए थे। अब वो फैकल्टीज़ के बारे में मैं तो जानता नहीं, तो आप सर्च कर सकते हैं। बाकी ये तीन सोर्सेज थे ऑलिव बोर्ड की, ये दोनों, एक तो पीडीएफ वाला और एक एमसीक्यूज का काफ़ी था। लूसेंट से Computer Awareness की जो एक बुक आती है उसका सजेशन था। और अब बच्चों ने एक बुक का और सजेशन दिया था, अरिहंत की भी कोई Computer Awareness की शायद बुक आती है, तो इसका भी सजेशन मुझे देखने को मिला था।
Computer awareness Arihant की भी आती है। तो इन दोनों में से मेरे ख्याल से कोई एक बुक खरीद लो और साथ ही साथ ये दोनों लगा लोगे तो मोस्ट प्रोबेबली सफिशिएंट आपका रहेगा। बाकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर लगा लेना, वो भी बच्चों ने सजेस्ट किया था मुझे। प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस है ना, प्रीवियस ईयर के पेपर्स आपको मिल जाएंगे, यहीं ऑलिव बोर्ड पे भी मिल जाएंगे, फ्री आपको सेक्शन में मिल जाएंगे प्रीवियस ईयर का। यहाँ से आप जब ये पढ़ रहे हो तब free e books के अंदर आपको प्रीवियस ईयर का भी मिल जाएगा। तो दो तीन साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर लगा लीजिएगा, वो बच्चों ने जरूर कहा था। और साथ ही साथ सजेशन था ये 200 computer awareness का, computer knowledge complete PDF, Lucent की बुक काफी लोगों ने लगाई है और अरिहंत की भी, अरिहंत से ज्यादा लूसेंट का ज्यादा सजेशन था computer awareness के लिए। तो ये मेरे कुछ लिमिटेड सोर्सेज रहेंगे, अननेसेसरी 50 सोर्सेज ना करो, दो सोर्सेज या दो या ज़्यादा से ज़्यादा तीन सोर्सेज को फाइनलाइज करो, जिसमें एक तो मैं ऑलिव बोर्ड की ये फ्री बुक्स का सजेशन दूंगा, एक मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का कहूंगा कि वो कंप्लीट करके जाने हैं। लूसेंट या अरिहंत में से कोई एक computer awareness कर दो, जिसमें से बच्चों ने लूसेंट वाली बुक को ज़्यादा सजेस्ट किया है। अब ये ऑलिव बोर्ड की फ्री बुक अगर आप एक्सेस करना चाहते हो, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने पहले लिंक डाल दिया है, ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लिंक पे सीधा क्लिक करना, पहुंच जाओ, ठीक है। वहीं पर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के भी पेपर्स मिल जाएंगे, वहां से भी पिछले दो से तीन साल के कंप्यूटर के क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं सभी मेंस के, ठीक है, चाहे आरआरबी पीओ हो चाहे आरआरबी क्लर्क। चलो, तो ये कुछ सजेशंस थे मेरे तरफ से यार, बाकी आप लोग बेहतर जानते हो। मैंने तो देखो, मेरे को पर्सनली कंप्यूटर का ना कोई नॉलेज है, ना मैंने कभी तैयारी की। आप लोगों ने कहा कि सर आपको नॉलेज नहीं है, कोई टेंशन नहीं, आप आपके जो सिलेक्टेड Candidates हैं इस साल जिन्होंने आरआरबी में पीओ या क्लर्क के तौर पे जिन्होंने ज्वाइनिंग ली है, क्लियर किया एग्जाम, उनके सोर्सेज बता दो, तो उनके ये कुछ कॉमन सोर्सेज निकल के आए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में फिर इतना ही। Now that's all for today's session, take care.